दोस्तों, यदि आपका ESI कार्ड था और आपका ESI कार्ड किसी वजह से फट गया है या फिर ख़राब हो चुका है तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा किस तरह से आप अपने ESI कार्ड को खुद डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसके लिए आपको क्या करना है, आपको ESI की ऑफिशियल वेबसाइट पर आपको आ जाना है और दोस्तों आपको सिंपली गूगल पर लिख देना है ESIC और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं E S I C dot G O V dot in, इस वेबसाइट पर आपको आ जाना है। उसके बाद दोस्तों ये आपका वेबसाइट ओपन हो जाएगा और यहाँ पर दोस्तों लेफ़्ट साइड में देखेंगे सर्विसेज, इस पर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं एम्प्लॉयज़ और एम्प्लॉयर। दोस्तों एम्प्लॉयर जो है आपके कंपनी के आईडी पासवर्ड लॉगिन होगा उससे निकलेगा, तो ये आपको कंपनी वाले निकाल के देगा। लेकिन दोस्तों अगर आप एम्प्लॉई हैं, कंपनी के कर्मचारी हैं, तो आप अपने ESI कार्ड को खुद भी निकाल सकते हैं। इसके लिए दोस्तों आपको एम्प्लॉय पर क्लिक कर देना है और यहाँ दोस्तों आईपी पोर्टल देख रहे हैं, इस पर आपको क्लिक कर देना है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आपको आईपी पोर्टल पर रिडायरेक्ट कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये है आपका एम्प्लॉय का आईपी पोर्टल। इस पर दोस्तों आपको अपना यूज़र नेम डालना है और पासवर्ड डालना है। आप अपने लैंग्वेज को यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, आपको जैसा ठीक लगे आप उस लैंग्वेज में सिलेक्ट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, इंश्योर पर्सन यानी कि जिस एम्प्लॉय का ESI कार्ड बना हुआ है उसको यहाँ पर अपना यूज़र नेम में आप अपना यूज़र नेम में दोस्तों ESI नंबर लिखना है और पासवर्ड डालना है। दोस्तों ये पासवर्ड कैसे मिलेगा? अगर दोस्तों आप फर्स्ट टाइम डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको साइन अप पर क्लिक करना है और यहाँ पर दोस्तों आपको अपना ESI नंबर डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, मोबाइल नंबर डालना है और कैप्चा डालकर आपको साइन अप कर लेना है। फिर आपसे न्यू पासवर्ड जनरेट कर लिए कहा जाएगा, वो आपको पासवर्ड जनरेट कर लेना है। ठीक है दोस्तों, रजिस्ट्रेशन करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको यूज़र नेम और पासवर्ड मिल जाएगा। यूज़र नेम में दोस्तों आपको अपना ESI नंबर डालना है और पासवर्ड दोस्तों आपको बना लेना है। अभी मैंने आपको बताया था साइन अप के टाइम मांगे जाएगा, उस समय आपको बना लेना है। तो यहाँ पर दोस्तों यूज़र नेम और पासवर्ड मैं एंटर कर देता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने यूज़र नेम और पासवर्ड डाल दिया है। यूज़र नेम में मैंने अपना दोस्तों ESI नंबर डाला है और यहाँ पर कैप्चा डाल देता हूँ और दोस्तों उसके बाद लॉगिन पर क्लिक कर देना है। दोस्तों जैसे ही आपका लॉगिन हो जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों आपका डिटेल देखने को मिल जाएगा इंश्योर्ड पर्सन का, जिसके अंदर नाम, आपका U H I D number, dispensary name भी आ जाएगा दोस्तों देखने के लिए, आपका अपॉइंटमेंट डेट भी आ जाएगा, आपका मोबाइल नंबर भी दिखने लगेगा दोस्तों, और साथ में आपका बैंक अकाउंट नंबर और आपका दोस्तों रजिस्ट्रेशन डेट भी देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों इंश्योर्ड पर्सन का पूरी डिटेल देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आपको अपना ESI card download करना है, प्रिंट करना है, तो उसके लिए आपको क्या करना है, आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पर दोस्तों देख सकते हैं व्यू प्रिंट e-Pehchan card, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर दोस्तों एम्प्लॉय का और एम्प्लॉयर का डिटेल देखने को मिलेगा और एम्प्लॉयर का कोड भी देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने हाइड किया हुआ है प्राइवेसी के कारण। उसके बाद दोस्तों व्यू प्रिंट e-Pehchan card, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो आपका ESI का आपका सारा डिटेल देखने को मिल जाएगा। यहाँ पर मैंने ब्लर किया हुआ है, डिटेल मैं दोस्तों आपको नहीं दिखा सकता। अब नीचे जब आएंगे दोस्तों डाउनलोड प्रिंट, इस पर आपको क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों यहाँ पर पीडीएफ में आपका डाउनलोड हो जाएगा। इसको आप ओपन करके यहाँ पर देख सकते हैं, इसके अंदर आपका सारे डिटेल देखने को मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसको प्रिंट आउट निकाल लेना है। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना फ़ोटो लगा देनी है, आपको अपनी फैमिली का फ़ोटो, और दोस्तों आपको अपने कंपनी में एम्प्लॉयर से स्टैम्प और साइन करवा लेना है। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको अपना साइन कर लेना है। फिर दोस्तों ये आपका ESI card जो है वैलिड रहेगा। दोस्तों इस तरह से आप अपने ESI card को डाउनलोड कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस वीडियो के अंदर आपने सीख लिया होगा किस तरह से ESI card को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों इसी तरह के वीडियो को देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ के साथ बेल आइकन पर ज़रूर क्लिक करें ताकि आपको नए आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो दोस्तों मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ।